ममता बेनर जी पार चटर जी को न तो मंत्री पद से हटाना चाहती थी और नहीं पार्टी से लेकिन टीमसी के अंदर खाने अभिशेक बेनर जी गुट ने इतना दबाव बनाया कि ममता बेनर जी को मजबूरी में यह फैसला लेना पड़ा कुणाल गोष जिने अभिशेक बेनर जी का करीबी माना जाता है, सबसे पहले उन्होंने सारवजनिक रूप से पार चटर जी को मंत्री पद और पार्टी से बाहर करने की मांग कर डाली और यह भी कल डाला कि पार चठर जी को बाहर किया जाए नहीं तो उन्हें पार्टी से निकाल दिया जाए कुराल घोश के इस बयान को ममता बेनर्जी पद दबाओ की तरह माना गया और मजबूर होकर ममता बेनर्जी ने पार चठर जी को पहले मंत्री पद से हटाया लेकिन बात इससे भी बनती नहीं देख अंत में ममता बेनर्जी को उन्हें पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा यह टीमसी में अभिशेक बेनर्जी की पहली बड़ी जीत मानी जा रही है वजह यह कि पाठ चठाजी ना सिर्फ मम्ता बेनर जी के बहत करीबी थे बलकि उनकी हैसियत पार्टी में नमबर दो की थी और इसी नमबर दो का शिकार कर अभिशेक बेनर जी ने मम्ता बेनर जी को मात दे दी अभिशेक बेनर जी चाहते हैं कि मम्ता बेनर जी बंगाल उनके हवाले कर रास्ट्री राजनिती में जाएं लेकिन मम्ता बेनर जी को यह सब मंजूर नहीं था इससे पहले प्रशान किशोर के साथ मिलकर अभिशेक बेनर जी ने कुछ ऐसा ही खेल किया था लेकिन तब मम्ता बेनर जी इस बात को भाब गई और उन्होंने प्रशान किशोर की छुट्टी कर दी और अभिशेक बेनर जी के पर कतर डाले लेकिन पार्थ चटर जी के गिरफतार होते ही अभिशेक बेनर जी के सोए अर्मान फिर से जाग उठे यही वज़ा है कि पार्थ का मंत्री पद और पार्टी से निकाले जाने की तुरंत बाद अभिशेक बेनर जी ने उन पर सीधा हमला किया अभिशेक बेनर जी ने कहा कि पार्थ चटर जी को महासचेव, रास्ट्रिव पाध्यक्ष और तीन अन्य पदों से हटा दिया गया है जाज जारी रहने तक उन्हें ने लंबित कर दिया गया है दोशी नसाबित होने पर वापस आ सकते हैं पार्थ का किसी भी FIR में नाम नहीं आया है लेकिन उन्हें सभी पदों से हटा दिया है अभिशेक बेनर जी ने कहा कि मुख्यमंत्री ने फैस्ता लिया और पार्थ चटर जी को मंत्री पद से हटा दिया गया मामले की जाच की जा रही है अगर कोई कुछ गलत करता है तो टीमसी उसे नहीं बक्षेगी भरस्ता चार पर जीरो टॉलरेंस होगा जाज अजनसी को समय सीमा के भीतर जाच पूरी करनी होगी शारदा मामले में भी कुछ नहीं हुआ यह सिर्फ लटका हुआ है समय बद्ध जाच होनी चाहिए उन्होंने कहा कि जो रकम अर्पिता मुखर जी के घर से बरामद हुई वर टीमसी से नहीं है हम चाहते हैं कि इस मामले से जुड़े लोगों के खिलाफ करी कारवाई की जाए टीमसी एक मात्र पार्टी है जिसने इस मामले में साथ दिनों की भीतर हस्तक छेप किया अभिशेक बेनर जी ने कहा कि मैं समत हूँ कि बड़ी रकम वसूल की गई लेकिन आए दिन बैंक फ्रॉड हो रहे हैं भाच्पा ने क्या कारवाई की नीरव मोधी भाग गए क्या भाच्पा ने निर्मला सीता रुमन को बरखास्त किया अधी चौजरी के खिलाफ कॉंग्लेस पार्टी ने क्या कारवाई की टीमसी अपनी बात पर चलने वाली पार्टी है मैं या बात कालपनिक रूप से कह रहा हूं कि अगर पार्ट चटरजी दो महीने बाद भाच्पा में चले गए तो वे संत बन जाएंगे चुकीवा टीमसी में है इसलिए ये सब हो रहा है मिथुन चकरवर्ती के टीमसी विधायकों को लेकर किये गए दावे पर टीमसी नेता अभिशेक बेनरजी ने कहा कि न्यूस अफ इंडिया